Hello everyone, once again welcome to WS Cube Tech YouTube channel, मैं हूँ मर्दस्कीर और आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले है Google Ads में यूज होने वाली bidding strategies के बारे में बहुत important topic है, इसके इस वीडियो को end तक देखिएगा, यहां से बहुत सारे concepts आपके clear होगे सो दोस्तों यहां पर आप देख सकते मेरी laptop screen की उपर, हम लोगोंने set कर लिया है budget, budget set करने के बाद हमने ये भी समझ लिया कि किस तरीके से हमको उस budget को deliver करवाना है, यानि कि हमारे जो delivery method है, वो क्या होगा, वो standard होगा या accelerated होगा अब जब हम bidding के उपर आते हैं, तो bidding में अगर आप देखें तो bidding strategies आपको देखती हैं और bidding strategies में अगर आप जाएंगे तो यहां पर आप देख रहे हैं, आपको दो bidding strategies दीख रही हैं यानि कि artificial intelligence system जादा तर control Google Ads के हाथों में रहता है जहां पर हम automated bidding strategies की बात करते हैं और जहां पर manual bidding strategies हैं यहां नीचे आपको manual CPC दिख रहा है इसका मतलब यह हुआ कि यहां पर जो control है वो user के हाथ में रहेगा जिसका Google Ads account है उसके हाथ में रहेगा यह दो main divisions हैं आपके bidding strategies की अब एक एक करके देखते हैं इन सारी bidding strategies को और इन में क्या-क्या चीज़ें unique हैं तो पहले set कर लेते हैं हम लोग target CPA जो हमें दिख रहा है target cost per acquisition तो इस type की automated bidding strategy में अगर आप target CPA set करते हो और यहां पर कुछ amount लगाते हो आप जैसे कि आपने लगाया यहां पर amount 50 ठीक है तो आप चाहते हो कि आपका जो एक acquisition हो उसकी जो target cost है वो लगभग लगभग रुपीज 50 हो बट क्योंकि यह target है क्योंकि यह fix नहीं है तो यह price उपर नीचे भी हो सकता है यहां पर कोई guarantee नहीं है कि Google आपको इतना ही price देगा यह price उपर नीचे भी हो सकता है तो target cost पर acquisition में आपके जो acquisition की जो भी आप यहां पर cost सेट करेंगे उससे उपर भी जा सकती है और नीचे भी आ सकती है तो यहां पर Google Ads आटमेटिकली bidding सेट करेगा ताकि आपकी जो target cost आपने रखी लगवा लगवे उसके आसपास पहुं सके और उसके बास second वाले पर आ जाते हम लोग जो है target ROAS यहनि target return on ad spend इसका क्या मतलब हुआ इसका मतलब यह हुआ कि आप कुछ जो return है जो आपको benefit मिलेगा जो profit मिलेगा उसको in terms of percentage आप पहले ही बता देना चाहते हूँ जैसे अगर आप एक रुपए लगाना चाहते हो और एक रुपए लगाकर आपकी जो cost है वो एक रुपए खर्च कर रहा हुआ आप एक रुपए खर्च करके आप चाहते हूँ कि आपको पांच रुपए profit हो जाए इन दाट केस आप कितना return लग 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 चाह रहा हूँ अगर percentage में convert करें तो 500% का return चाहते हुआ तो अगर आप यहाँ पर 500% लिख दोगे इसका मतलब यह हुआ कि for every one rupee that you are spending you are willing that you get rupee 5 fine तो यह 500% हो गया अगर हम इसको 200% कर देते हैं तो इसका क्या मतलब हुआ कि आप जो एक रुपए खर्च कर रहो आप चाहते हो कि उसके return में आपको 2 रुपए मिले यहाँ पर भी यह चीज जरूरी नहीं कि यह चीज हो गुगल का जो AI system है वो पूरा कोशिश करेगा कि आपको इस टाइप के return दिला है बट यह necessary नहीं है कि आपको 200% का return मिल जाए यानि कि एक रुपए के उपर आपको 2 रुपए का profit हो जाए इसके बाद इसके बाद तीसर से जादा clicks आए तो google ads इस तरीके से आपके ad के impression show करेगा उन लोग को show करेगा जिनमें chances जादा है कि वो आपके ads के उपर click करें ठीक है एक बहुत बड़ा database google के पास already बना हुआ जिसमें user के behavior user का जो भी browsing pattern है वो सारा record करते उससे AI implementations करते हैं और उनको पता चलता है कि कौन से कौन से लोग हैं जो आपके आपके ad के उपर click करने के chances जादा है तो इस तरीके से आप maximize click का option select कर सकते हैं अगर यहां पर आप इसकी limit कर दें जैसे optional है अगर आप limit कर दें तो यह हो जाएगा manual cpc anyways maximize clicks के बाद आ जाते है maximize conversions जो इससे नाम से पता चलता है कि यहां पर Google Ads क्या करेगा क्योंकि यह automatic bidding strategy है तो automatically आपकी bidding set करेगा so that आपको जादा से जादा conversions मिल सकें किस basis पे जैसे मैंने बात करी क्यों Google के पास पूरा database है पूरी जो जो भी उसके उपर browse करता है browsing history, browsing pattern, सबसे सारी data उसके पास है उसके according वो देखता है किस chances में आपको ज्यादा conversion मिल सकते हैं किस impression पे आपको ज्यादा conversion मिल सकते हैं कौन सा user ज्यादा willing है जो आपको conversion दे सकता है इस type से वो आपका add उनी लोंको दिखाते है और फिर वहां से आपको conversions मिल सकते हैं उसके बा बात करें enhanced CPC में जैसे अगर आपने जो अपनी cost पर click रखी हुई है 10 रुपीज ठीक है एक click के लिए 10 रुपए देना चाहते है बट अगर वहां पर chances है कि आपकी जो click से वो improve हो सकते हैं तो यहाँ पर आपकी bidding जो है automatically increase या decrease हो सकती है ठीक है जैसे अगर आपको conversion मिलने के ज्यादा chances है 10 रुपए के आपने bidding रखी है cost पर click आपने रखा है और conversion मिलने के आपको chances है 13 रुपए पर तो यह bidding को 13 रुपए कर देगा और वहां से आपको conversion दिला देगा ठीक है इस तरीके से enhanced cost पर click bidding strategy काम करती है उसके बाद आपको target impression shares मिलते हैं so target impression share पर यह होता है कि आ आपका जो add का impression होना है search engine result pages में उसको आप search engine result pages के किस portion में लाना चाहते है जैसे गर आप anywhere on the search result page है तो इसको select कर लेंगे आप चाहते है top of the search result pages आए तो इसको absolute top of the result pages आए तो इसको तो इसके हिसाब से वो जो bidding है वो automatically adjust हो जाएगी और यहां पर percentage impression share to target यहां पर जो percentage impression share to target इ उसके उपर आप आपके जो impressions होने के chances उसमें से आप कितनी बार अपने impressions को show करना चाहते है जैसे एक particular keyword के उपर वहां पर 100 impressions हो सकते हैं तो आप उसमें से कितनी बार अपने add का impressions कराना चाहते हैं जैसे कि 50 बार या 20 बार तो इसके races पर आपको यहां पर percentage set करना है तो उसके depend करता है कि कि किस type का campaign आप run कर रहे हैं किस type का budget है किस type का time है मतलब कितने time तक आप campaign को run कर रहे हैं इन सबके basis पर और जो main main चीज़ वही होती है कि जो हमारा campaign का goal है उसके basis पर हम bidding strategies define करते हैं और सबसे safe जो है वो तो हमारी manual cost पर click है जहाँ पर पूरा का control user के हाथ में रहता और कुछ भी Google के हाथ में नहीं होता है बट फिर भी बहुत advanced level पर अगर आप काम करना चाहें और आपको अपने goal के बारे में अच्छी तरीकी से पता है और साथी साथ आपको बाकी settings के बारे में Google के अच्छी तरीके से पता है तो in that case आप बड़ी आसानी से बाकी जो हमारी bidding strategies है उनको use कर सकते हैं और उनसे फाइदा उठा सकते हैं तो दोस्तों अगर यह वीडियो आपको पसंद आए तो इस वीडियो को like कर दें, share कर दें और हमारे चैनल को subscribe करना ना मूले ताकि ऐसे और वीडियो आपको मिलते हैं Thank you guys once again for providing love and support and watching this video